Always welcome Sathiyo, Digital Class Hamesha aapke sath. साथियों, अपनी Basicthermodynamics की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, सारे नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड किए जा सकते हैं। जिस तरह से strength of materials, Fluid Mechanics and machine series complete हो चुकी है, सारे नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप बेसिक से लेकर गेट लेवल एग्जामिनेशन तक कर सकते हैं। इससे पिछली वीडियोज़ में साथियों हम कवर कर चुके हैं availability in open system, availability in close system. यहाँ पर अवेलेबिलिटी इन ओपन सिस्टम हमने स्टडी किया था साथियों। जैसा कि स्टार्टिंग से सीरीज़ में आपको सिस्टम किस प्रकार से डिफाइन किए जाते हैं, किस प्रकार से इनकी इक्वेशन ड्राइव की जाती है, क्या किसी सिस्टम को डिफाइन करने का क्राइटेरिया होता है, डिटेल में बताया जा चुका है। आप सिस्टम को, क्लोज सिस्टम को, ओपन सिस्टम को किसी प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं साथियों, और उससे इसका आंसर दे सकते हैं आसानी से। आप पिछली वीडियो में आपने देखा है वो सिस्टम बना सकते हैं, या ओपन सिस्टम जो स्टडी फ्लो में हमने बना रखा है उससे भी आप इस पर स्टडी कर कर आंसर दे सकते हैं। यहाँ पर साथियों जो हमने अवेलेबिलिटी फंक्शन बताया है आपको, ये साई काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी में चेंज को इग्नोर कर कर दिया है साथियों। यहाँ पर यदि इस प्रकार की इक्वेशन हो, सिर्फ इसको नीनांस एक फंक्शन के नाम से जानते हैं। यदि इसमें आप काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो रहा है उसको भी ऐड कर लें, पोटेंशियल एनर्जी में चेंज हो रहा है उसको भी ऐड कर लें, तो अपना साई कितना बन जाता है साथियों, वो इस प्रकार से इसमें जो एच है साथियों उसमें प्लस हो जाएगा, एम सी स्क्वायर सी है तो साथियों डिवाइडेड बाई टू, या आप टू थाउजेंड करें जिस कंडीशन से आप यूनिट चेंज करते हैं उस हिसाब से, फिर इसमें एम जी एच जेड भी ऐड कर देंगे, उसके बाद माइनस टी नॉट एस कर देंगे। तो इस प्रकार से अवेलेबिलिटी फंक्शन है अपना ओपन सिस्टम के लिए कंप्लीट होता है। सिर्फ यदि इसी को रखते हैं, kinetic energy change, potential energy change ignore करते हैं, तो इसे नीनान फंक्शन के नाम से जानते हैं। आप किसी भी तरह का फंक्शन डिफाइन कर कर या फिर किसी को कंसिडर करते हुए इक्वेशन ड्राइव करेंगे साथियों, तो वो इक्वेशन आपको मिलती है। इससे पिछली वीडियो में हमने फैक्टर्स ऑफ Irreversibility के बारे में जान लिया था। यहाँ पर साथियों जो लॉस होते हैं, Irreversibility किस प्रकार होती है, कुछ लॉसेज होते हैं, लॉसेज हम बताया था आपको, sound losses, vibration losses, friction losses, ये सब स्टडी कर चुके हैं। आप जानते हैं साथियों जो हीट देते हैं हम उसको किस प्रकार से अलग अलग फॉर्मेट में हम प्राप्त करते हैं या क्या हमको रोल मिलता है हीट का। अब यहाँ इन डायग्राम से आप समझ सकते हैं ये अपनी क्यू हीट है साथियों, जो आप इनपुट दे रहे हैं किसी सिस्टम के लिए। अब उससे साथियों हीट से कुछ आप वर्क लेंगे, जो वर्क होता है साथियों अवेलेबल एनर्जी होती है, जो हीट रिजेक्ट होती है अनअवेलेबल एनर्जी होती है, ये स्टडी कर चुके हैं हम। और ये किसके लिए है, रिवर्सिबल कंडीशन के लिए। इसमें हम Irreversibility को लेकर नहीं चल रहे हैं साथियों। यदि Irreversibility को लेकर चलें, ये तो आइडियल कंडीशन होती है, लेकिन ऐसा होता नहीं है, एक्चुअल कंडीशन कुछ और होती है, तो उसमें क्या होता है साथियों, Irreversibility होती है।
तो उसका डायग्राम किस प्रकार से बनेगा, अवेलेबल एनर्जी इस प्रकार से आप डिफाइन कर रहे हैं, अनअवेलेबल एनर्जी ये फिक्स रहेगी साथियों, हीट रिजेक्ट करनी पड़ेगी। अब अवेलेबल एनर्जी में से कुछ लॉस होगा, वो Irreversibility होगी साथियों। इसमें से कुछ फ्रिक्शन लॉस होंगे, जो भी कुछ लॉस हैं, जो अपना वर्क मिल रहा है साथियों, उस वर्क में से उसकी कटौती होती है, उसी को हम Irreversibility के नाम से जानते हैं। यहाँ पर आप पॉइंट देख सकते हैं, actual work is less than the ideal reversible work, so that difference between these two is known as irreversibility. इसको आई से आप प्रदर्शित करेंगे। जो अंतर है साथियों, यहाँ पर जितना आपको वर्क मिल रहा था उससे कम वर्क यहाँ पर मिलेगा, जो अंतर होगा वो इसके बराबर होगा, Irreversibility के बराबर होगा। यदि इसे आप लिखना चाहें, Irreversibility आई से प्रदर्शित कर रखा है इसको, डब्लू रिवर्सिबल का जो वर्क है साथियों माइनस एक्चुअल वर्क कर देंगे तो आपको Irreversibility मिलती है। ये है वर्क है जो वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइसों वाली है साथियों, जो वर्क प्रोड्यूस कर रही है डिवाइस, कुछ वर्क कंज्यूम डिवाइस होती हैं तो ये फॉर्मेट उल्टा हो जाता है उसके लिए। अब कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट जान लेते हैं गॉइज स्टोडलर थ्योरम के बारे में साथियों। ये इन्होंने थ्योरम दी थी, उस थ्योरम में क्या बताया था, rate of loss of available energy, इसको Irreversibility के चेंज से आप प्रदर्शित कर सकते हैं, या इरिवर्सिबल वाली जो रेट होती है साथियों उसके बारे में बताया, उसका रिलेशन किसके बराबर होता है, एंट्रोपी चेंज यूनिवर्स है उसमें जो चेंज आ रहा है साथियों उसकी जो रेट है उसके प्रोपोर्शनल या समानुपाती होता है इस प्रकार से, या फिर आप कहें एस जनरेशन के प्रोपोर्शनल होता है। ये दोनों ही साथियों या तो जीरो होंगी या जीरो से ग्रेटर होती हैं। एस जनरेशन है या तो जीरो हो सकता है या जीरो से बड़ा हो सकता है। इसी प्रकार यूनिवर्स की जो एंट्रोपी चेंज है या तो जीरो हो सकती है साथियों या जीरो से बड़ी हो सकती है, जीरो से कम नहीं हो सकती। ये सब हम डिटेल में कवर कर चुके हैं। तो इस प्रकार इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को हटाने के लिए यहाँ पर टी नॉट एम्बियंट टेम्परेचर आ जाता है जो कि डेड स्टेट पर होता है, ये कांस्टेंट आ जाता है, तो ये रिलेशन फाइनली हमें मिलता है I dot is equal to T naught जो कि एम्बियंट टेम्परेचर है, D S entropy change rate है यूनिवर्स की, इसके बराबर होता है। जो अभी देखा था आपने, ये किसके बराबर होती है Irreversibility, जो मैक्सिमम वर्क है उसमें से जो रिवर्सिबल वर्क है उसको निकाल दें। यहाँ आप देख सकते हैं रिवर्सिबल वर्क में से एक्चुअल वर्क निकाल दें तो आपको Irreversibility प्राप्त हो जाती है। जैसा अभी आपको बताया था, जो यूनिवर्स की एंट्रोपी चेंज है साथियों या तो जीरो हो सकती है या जीरो से ज़्यादा हो सकती है, तो इस प्रकार से या जीरो होगी या जीरो से ज़्यादा होगी। तो इसी प्रकार अपनी Irreversibility की जो रेट है साथियों, rate of loss of available energy भी से आप कह सकते हैं, वो भी जीरो के बराबर हो सकती है, जीरो से ज़्यादा होगी। इस प्रकार से गॉइज स्टोडलर थ्योरम हमें बताती है। अब यहाँ पर हम गाइज स्टोडलर थ्योरम जीएसटी इसका स्टडी करने वाले हैं साथियों। एप्लीकेशन पार्ट किस प्रकार इसे इस्तेमाल कर सकते हैं या किस प्रकार से इसका इस्तेमाल यहाँ हो सकता है। यहाँ आप देखिए साथियों, ये रिजर्वोयर है, टी एस टेम्परेचर पर से इसमें से हीट ली जा रही है, क्यू इन हीट ली जा रही है, इंजन को दी जा रही है, उसमें से क्यू आर रिजेक्ट की जा रही है, फिर ये सिंक को दी जा रही है इस प्रकार से।
अब यहाँ पर सोर्स का टेम्परेचर टी एच है, हाई टेम्परेचर, लेकिन हीट आते आते कुछ टेम्परेचर चेंज आ जाता है, कुछ लॉस हो जाता है रिवर्सिबल Irreversibility की वजह से। तो यहाँ टेम्परेचर कितना प्राप्त होता है, टी वन टेम्परेचर प्राप्त होता है। तो साथियों तो यहाँ पर एंट्रोपी चेंज कितना हमें मिलने वाला है, एंट्रोपी चेंज मिलने वाला है। इसमें से आप इस प्रकार से सिस्टम मान सकते हैं, एक इसको सिस्टम माने, एक इसको सिस्टम माने, अलग अलग मान कर चल सकते हैं। एक तो सिस्टम हीट दे रहा है आपको, यहाँ से हीट रिजेक्ट कितनी हो रही है, क्यू इन हीट रिजेक्ट हो रही है साथियों, कितने टेम्परेचर पर, टी एच पर। तो हीट रिजेक्ट करते हैं तो नेगेटिव ली जाती है इस प्रकार से, Q in divided by T H, heat reject हो रही है। अब ये हीट एक्सेप्ट कर रहा है, ले रहा है ये सिस्टम साथियों, ये वाला। अब ये कितना ले रहा है, क्यू इन हीट ले रहा है साथियों, यहाँ पर क्यू इन हीट ले रहा है। अब ये कितना टेम्परेचर है इसका, टी वन टेम्परेचर है। यहाँ पर ये प्लस में है क्योंकि सिस्टम को हीट दी जा रही है, तो ये पॉजिटिव वैल्यू दिखाएगा आपको। अब इसके बाद ये यहाँ से कुछ फिर हीट में लॉस होगा या कहीं आप हीट रिजेक्ट होगी तो साथियों टी टू टेम्परेचर हो जाता है यहाँ पर। तो इसके लिए रिजेक्ट के लिए आप लिखेंगे फिर से, इसमें साइन प्लस लगा हुआ है लेकिन ये साइन आएगा बीच में, अंदर डाल दिया इसको माइनस कर दिया है, Q R divided by T two. अब इसी प्रकार लास्ट इस सिंक के पॉइंट पर कितनी होगी साथियों हीट एक्सेप्ट हो रही है यहाँ पर क्यू आर कितना टेम्परेचर पर, एम्बियंट टेम्परेचर टी नॉट पर। तो इस प्रकार से यदि इसे टोटल को यूनिवर्स मानकर चला जाए तो यूनिवर्स में एंट्रोपी चेंज कितना होगा, इस इक्वेशन से आप आसानी से बता सकते हैं। यदि सिस्टम हीट रिजेक्ट कर रहा है तो माइनस, एक्सेप्ट कर रहा है तो पॉजिटिव, माइनस पॉजिटिव, इस प्रकार से साइन कन्वेंशन हमने पढ़ा है। और यहाँ पर यदि आप Irreversibility की रेट का रिलेशन देना चाहें तो किसके बराबर होता है, T naught entropy change of universe. जैसा कि अभी पिछली स्लाइड में देखा था आपने, ये रिलेशन डायरेक्ट लिख दिया है। ये एम्बियंट टेम्परेचर होता है जो कि कांस्टेंट के रूप में आता है इस प्रोपोर्शनलिटी को हटाने के बाद। तो इस प्रकार से हम लिख सकते हैं एप्लीकेशन इस प्रकार से एक इस्तेमाल हो गया है, या इस प्रकार से Irreversibility का यहाँ पर रोल आया है, आपको नजर आया है। यदि अब हम जानना चाहें Irreversibility के बारे में फ्लो इन पाइप, यदि पाइप में फ्लो हो रहा हो इस प्रकार से, इसमें कुछ फ्लूइड या लिक्विड कुछ आ रहा है साथियों, इसमें से कुछ एग्जिट कर रहा है, इसकी कंडीशन हो सकती है स्टेडी फ्लो हो सकता है, अनस्टेडी फ्लो हो सकता है। यहाँ पर स्टेडी फ्लो स्टडी कर रहे हैं। इस पर यदि हम बर्नौली इक्वेशन लगाना चाहें तो जैसा कि हम जानते हैं इसमें कंडीशन है, यदि इसका रेफरेंस लाइन यहाँ ले ली जाए तो इसके सेंटर की सेम डिस्टेंस होगी Z one Z two, velocity भी सेम होगी साथियों, जितना ये बहुत कम स्पेस में हमने स्टडी कर लिया है, सिस्टम को कंसिडर कर लिया है, इसलिए मान लेते हैं दोनों तरफ ये यूनिफॉर्म पाइप है तो सेम वेलोसिटी प्राप्त होती है। यहाँ से हम वर्क आउटपुट नहीं ले रहे हैं, नहीं इसमें वर्क दे रहे हैं, और हीट रिजेक्शन भी हमने इसको इंसुलेट कर दिया तो ना हीट आ रही है ना जा रही है यहाँ से। तो यहाँ पर अपना वर्क कंट्रोल वॉल्यूम वाला जीरो है, हीट ट्रांसफ़र भी दोनों जीरो कांस्टेंट वैल्यू हैं। तो यहाँ पर बर्नौली इक्वेशन लगाई जाए साथियों, जैसा कि हम जानते हैं बर्नौली इक्वेशन ये होती है P one divided by rho g plus C one square divided by two g.
plus Z one, इस प्रकार से वैल्यू है साथियों। इस प्रकार इसके इक्वल क्या होगी, P two divided by rho g plus C two square divided by two g plus Z two. और यहाँ क्या है, लॉसों को हम कंसिडर करते हुए चल रहे हैं, तो यहाँ पर ये एच लॉस से हमने प्रदर्शित कर रखा है। ये हीट लॉस हो सकते हैं, कोई जो भी लॉस है उस लॉस को लेकर आप चल रहे हैं। यहाँ पर ये फ्रिक्शन से रिलेटेड हो सकते हैं, किसी प्रकार के लॉस हैं, आप इनको लेकर चलें। तो इस प्रकार से अब यहाँ पर यदि ये वेलोसिटी सेम है साथियों इस प्रकार से और Z one Z two same है, तो साथियों ये आपका इधर माइनस हो जाएगा, आकर इधर इधर माइनस हो जाएगा, तो एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। किसी प्रकार से आप इसे समझ सकते हैं। तो एच एल किसके बराबर होगा साथियों, पी वन, ये वैल्यू इधर आकर माइनस हो जाएगी, तो एच एल किसके बराबर होगा, P one minus P two divided by rho g के बराबर प्राप्त होता है। अब जैसा कि हम जानते हैं प्रेशर चेंज बताएगा, तो del P is equal to P one minus P two हम लिख सकते हैं। तो पी टू किसके बराबर होगा, इसको इधर ले आए आप और इसको इधर ले आए, तो P two is equal to P one minus del P के बराबर होता है। और अब यदि इस सिस्टम पर आप स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन लगाना चाहें तो इस प्रकार से लगा सकते हैं, जैसा कि ये आपने काइनेटिक वेलोसिटी है या फिर कहें काइनेटिक एनर्जी है तो इग्नोर कर दिए, क्योंकि अभी आपने जो वेलोसिटी है दोनों सेम मानी है और ये जेड भी सेम माना था, तो इस प्रकार से ये वैल्यू कैंसिल हो जाती है। हीट ट्रांसफर नहीं हो रहा है, वर्क आप नहीं ले रहे हैं। इस प्रकार से H one is equal to H two, enthalpy हमें सेम मिलती है, एंथैल्पिक प्रोसेस समझ लीजिए आप इसको। अब यहाँ पर यदि हम एंथैल्पी और एंट्रोपी का रिलेशन देखें साथियों, ये रिलेशन होता है, इस पर स्टडी करें तो यहाँ पर एंथैल्पी चेंज नहीं हो रहा है, इसको इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि H one is equal to H two अभी देखा था हमने। तो इस प्रकार हमें क्या वैल्यू मिलती है, माइनस वी डी पी। अब आप टेम्परेचर को नीचे लाएंगे तो डिवाइड हो जाएगा, तो minus V divided by T D P multiply है इससे, ये इक्वेशन हमें प्राप्त होती है। अब जैसा कि हम जानते हैं आइडियल गैसों के लिए इक्वेशन पढ़ी हमने, P V is equal to M R T. अब यहाँ से V divided by T is equal to M R divided by P हम लिख सकते हैं इस इक्वेशन से। अब इस वैल्यू का हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे तो ये वैल्यू पी फॉर्मेट में, प्रेशर फॉर्मेट में हो जाएगी। तो इस प्रकार से इस वैल्यू का हमने इस्तेमाल कर लिया है, पुट कर दिए, तो यहाँ पर इस इक्वेशन को इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। अब इसका इंटीग्रेशन कर देंगे साथियों इस प्रकार से, फिर इसका इंटीग्रेशन करेंगे। प्रोसेस वन से टू कर रहे हैं हम, किसी सिस्टम को एक स्टेट से सेकंड स्टेट पर पहुंचाने के लिए स्टडी कर रहे हैं, तो इंटीग्रेशन वन से टू लिमिट हम लगा देंगे यहाँ पर। यहाँ पर एम आर अपने कांस्टेंट है, इनको बाहर ले लिया, नेगेटिव साइन है। अब क्या बचता है आपको, इंटीग्रेशन के अंदर लिमिट लगी हुई है वन से two D P divided by P. इस प्रकार से इनका इंटीग्रेशन करेंगे आप तो यहाँ पर इंटीग्रेशन प्राप्त होता है change in entropy S two minus S one लिख सकते हैं आप इसे, is equal to M R, ये सेम वैल्यू आ जाएगी। इस वैल्यू का इंटीग्रेशन होगा साथियों L N P two divided by P one, क्योंकि आप अपर लिमिट लोअर लिमिट लगाएंगे साथियों, लॉग की प्रॉपर्टी लगाएंगे, ये डिटेल में स्टडी करते आ रहे हैं हम पिछली वीडियोज़ में। तो इस प्रकार से इसकी वैल्यू प्राप्त होती है। इसको और आप किस प्रकार लिख सकते हैं, पी टू की वैल्यू अभी आपने देखी थी रिलेशन में P one minus del P के बराबर होती है, तो इसको आप रिप्लेस करेंगे तो फाइनल एक्सप्रेशन आपको मिल रहा है। ये मास पर मास फ्लो रेट है, क्योंकि इस प्रकार से हम स्टडी कर रहे हैं, पाइप में फ्लो हो रहा है तो मास फ्लो रेट है ये साथियों। तो minus M dot R L N ब्रैकेट में है P one minus del P divided by P one. इस प्रकार से ये रिलेशन हमें मिलता है। अब इस रिलेशन को आप इस प्रकार से और मॉडिफाई करना चाहें तो कर सकते हैं। इसको एंट्रोपी चेंज रेट लिख देंगे, यहाँ पर डॉट लगा दिया डी एस पर, इज इक्वल टू इसमें पी वन से पी वन कर देंगे डिवाइड साथियों, तो one minus del P divided by P one हो जाता है। अब ये लॉग वन माइनस एक्स का फॉर्मेट बन जाता है नेचुरल लॉग का। तो इसका एक्सपेंशन किस प्रकार से होता है, minus x minus x square divided by two minus x cube divided by three, इस प्रकार से इसका एक्सपेंशन चलता जाता है। तो यहाँ पर भी इसका एक्सपेंशन हम करेंगे, इसको खोलेंगे तो किस प्रकार से इसका एक्सपेंशन मिलेगा, ये सेम आगे आप अपडेट कर रहे हैं इसको। अगला step D S dot is equal to minus M dot R. अब यहाँ पर ये एल एन का एक्सपेंशन हो रहा है साथियों, या कहें आप विस्तार किया जा रहा है यहाँ पर, तो किस प्रकार होगा, सेम ये फॉर्मेट है। तो यहाँ पर आप ये एक्स वाली वैल्यू है तो इसका आप लिखेंगे del P divide by P one minus del P divide by P one का स्क्वायर है, डिवाइड टू आ जाएगा, माइनस थ्री आएगा साथियों, इसके नीचे डिवाइड आएगा, और बाकी जो एक्स है उसका क्यू हो जाएगा। इस प्रकार चलता जाएगा। अब डेल पी वैल्यू अपने आप में बहुत छोटी होती है, इसका आप स्क्वायर करेंगे, क्यू करेंगे, आगे बढ़ते जाएंगे तो वैल्यू आपकी इग्नोरेबल हो जाती है, कहीं आप बहुत कम हो जाती है। तो इसलिए इन वैल्यू को इग्नोर कर देंगे तो फाइनल एक्सप्रेशन हमें यही प्राप्त होगा। तो आप देख रहे हैं साथियों नेक्स्ट स्टेप में इसका फाइनल सॉल्यूशन आपको इस प्रकार से मिल रहा है। डी एस डॉट जो कि यूनिवर्स की एंट्रोपी चेंज रेट बता रहा है आपको, एम आर यहाँ पर माइनस से माइनस पॉजिटिव हो जाएगा, M R del P divided by P one value प्राप्त होती है। अब Irreversibility से इस यूनिवर्स चेंज एंट्रोपी का रिलेशन है ये यहाँ पर अभी आपने देखा था Irreversibility वाला रिलेशन है, एंट्रोपी चेंज रेट यूनिवर्स की टेम्परेचर, टेम्परेचर है, टी नॉट टेम्परेचर है, इसे मल्टीप्लाई होगी साथियों, तो यहाँ पर अपनी वैल्यू मल्टीप्लाई हो जाएगी, जो यूनिवर्स की एंट्रोपी चेंज रेट है टी नॉट टेम्परेचर से मल्टीप्लाई होगी, तो यहाँ पर हमको फिर से Irreversibility rate प्राप्त हो जाती है, ये इसके बराबर होगी, ये इसका फाइनल एक्सप्रेशन हमें प्राप्त हो जाता है। उम्मीद करते हैं साथियों वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी, सीरीज़ आप एंजॉय कर रहे होंगे। अभी भी आपका कोई कंफ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों, आप चाहें तो कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चंद्रयान को सपोर्ट करने के लिए, जो कि अपना थ्री मिशन लॉन्च होने वाला था, वो ऑलरेडी वीडियो बनाने से पहले लॉन्च हो चुका है। शुभकामनाएं हमारी तरफ से, भारत यूं ही आगे बढ़ता रहे, दुनिया में अपना नाम करता रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।